भाइयों बहनों, अब कांग्रेस का जाना तय है, अब ये सरकार का जाना तय है, उन्होंने भी मान लिया है, वो भी अब टिकटें निकाल रहे हैं, कहां कहां जाना उसके लिए सोच रहे हैं। लेकिन भाइयों बहनों, हमारा मकसद सिर्फ उनको हटाना नहीं है, हमारा मकसद सिर्फ उनको निकाल करके सजा कर करके सो जाना नहीं है। हमारा मकसद है सवा सौ करोड़ देशवासियों के सपनों को साकार करना। हमारा मकसद है आपके मन की आशा आकांक्षाओं को पूरा करना। जो सपने आपके हैं वो सपने मेरे हैं, जो पीड़ा आपकी है वो पीड़ा मेरी है। और इसलिए आपको इस सपनों को सच करना होगा तो आपके संतानों के भविष्य को सुरक्षित करना चाहते हो तो आपकी बहन बेटी इज्जत के साथ, सम्मान के साथ जिए, ये आपका इरादा है, उसको पूरा करने के लिए दिल्ली में ढीली ढाली सरकार मत बनाइए। ये गलती नहीं होनी चाहिए। अब परिवर्तन कर ही रहे हो तो फिर पूरा का पूरा क्यों नहीं करते हो? दिल्ली में अब ढीली ढाली सरकार नहीं चाहिए, अस्पताल में पड़ी सरकार नहीं चाहिए, मां बेटे के ऑक्सीजन पर जीने वाली सरकार नहीं चाहिए। अब दिल्ली को एक सक्षम सरकार चाहिए, मजबूत सरकार चाहिए, मजबूत इरादों वाली सरकार चाहिए, मजबूत कदम उठाने वाली सरकार चाहिए। कुर्सी संभाल करके बैठे रहने वाले लोगों की अब दिल्ली को जरूरत नहीं है। देश को बचाने वाले चाहिए, कुर्सी बचाने वाले तो बहुत आए, बहुत चले गए। अब जरूरत है देश बचाने वाले लोगों की। और इसलिए मैं आपसे आग्रह करता हूं, पहले दौर के मतदाताओं ने सरकार को निकालने का काम पूरा कर दिया, आपका काम है मजबूत सरकार बनाना। मजबूत सरकार का मेरा साफ मत है, 300 से कम कमल अब दिल्ली नहीं पहुंचने चाहिए। 300 से ज्यादा कमल पहुंचाने का जिम्मा हम सभी देशवासियों का है। एक बार 300 से ज्यादा कमल दिल्ली में होंगे, भाइयों बहनों, ये देश दौड़ने लग जाएगा, समस्याएं सुलझने लग जाएगी, दुनिया भी हिंदुस्तान के प्रति सम्मान से देखना शुरू कर देगी और आप में भी, आप में भी जान आ जाएगी। आप देखना, आपके कदम दौड़ने लग जाएंगे। मुझे पूरा विश्वास है भाइयों बहनों, हम सब मिलकर के देखते ही देखते दु, दुनिया के सामने।